Hello and welcome to my channel SM Easy Tech. इस video में हम लोग जानेंगे कि IRCTC के एक user ID Se एक महीने के अंदर हम कितना ticket book कर सकते हैं और अपने Aadhar Card को user ID Se kaise link Karte hain, और साथ में ये भी जानेंगे कि क्या हम अपने Mitra doston और ristedaron के ticket book kar sakte hain. तो चलिए दोस्तों, हम इस video को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम IRCTC rail connect app यहाँ से ओपन कर लेंगे। अब हम दोस्तों इसमें लॉगिन हो जाएंगे। ओके दोस्तों, तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि IRCTC के एक user ID Se एक महीने के अंदर आप छः ticket book कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने अपने IRCTC ID को Aadhar Card से link किया है तो आप एक महीने के अंतर्गत बारह ticket book कर सकते हैं। एक महीने का मतलब है दोस्तों कि एक जनवरी से लेकर के इकतीस जनवरी तक, वैसे ही फरवरी का पूरा महीना, मार्च का पूरा महीना, इन महीनों के अंदर अगर आप ticket book करते हैं तो एक महीने के अंदर आप छः ticket book कर सकते हैं। अगर आप Aadhar Card से link किया हुआ है तो बारह ticket book कर सकते हैं।
और एक टिकट पर हम अधिकतम छः लोगों का नाम डाल सकते हैं। इसका मतलब है दोस्तों कि जब हम ticket book करेंगे तो उस पर एक एक करके हम छः लोगों का नाम डाल सकते हैं, यानी छः लोगों का ticket book कर सकते हैं।
अब हम देख लेते हैं कि Aadhar Card को IRCTC के user ID Se kaise link करेंगे। तो फिर से दोस्तों हम यहाँ पे my account पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है लिंक your आधार। जी दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है लिंक your आधार। आप इस यहाँ पे क्लिक करेंगे। Aadhar Card पे जैसा नाम है वैसा ही नाम यहाँ पे टाइप करेंगे।
अब हम यहाँ पे अपना आधार नंबर टाइप करेंगे। नाम और आधार नंबर टाइप करने के बाद हम जो स्क्वायर है हम इसको चेक कर देंगे। चेक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप, जी दोस्तों, आप यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। अब हमारे मोबाइल नंबर पे इसका ओटीपी आ गया है चौबीस संतावन पचपन। अब हमने यहाँ पे ओटीपी डाल दिया है। अब यहाँ पे अपडेट पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो आधार नंबर और जेंडर मेल बर्थडे, यानी जैसा कि हमारे आधार नंबर पे है उसका डिटेल यहाँ पे दिखा रहा है। अब यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे अपडेट KYC। Okay दोस्तों, तो यहाँ पे ये दूसरा नंबर है दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ आ गया है कि Aadhaar verified user can book up to twelve ticket in a month. जो आधार से वेरीफाइड यूजर हैं वो लोग एक महीने के अंतर्गत बारह ticket book कर सकते हैं।
अब हम जान लेते हैं कि IRCTC के personal user ID Se क्या अपने doston, mitron या ristedaron का ticket book कर सकते हैं। तो दोस्तों IRCTC इसको बिल्कुल अलाउ नहीं करता है। जी दोस्तों,
हाँ, आप अपने परिवार के सदस्य जैसे माताजी, पिताजी, अगर आप शादीशुदा हैं तो अपने वाइफ, अपने बच्चों का ticket book कर सकते हैं। आप दूसरों का टिकट करने से बिल्कुल बचें, अन्यथा IRCTC आप पे मुकदमा चला सकता है, आप पे जुर्माना भी लग सकता है और जेल भी हो सकता है। अगर आपका कोई मित्र है या कोई रिश्तेदार है जो फंसा हुआ है, अगर आप उसका हेल्प ही करना चाहते हैं तो आप उसी व्यक्ति के और मोबाइल नंबर से IRCTC का यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट करें और उसी यूज़र आईडी से आप उसका ticket book करें और उस टिकट को उस व्यक्ति के पास तक सेंड कर दें, तो उस व्यक्ति का हेल्प भी हो जाएगा और आप इलीगल काम करने से बच भी जाएंगे।
ईमेल।
तो, तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये जानकारी अच्छा लगा होगा। तो आप वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलें। Thank you for watching this video.